हेलो गाइस, स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल में। तो गाइस, वीडियो टाइटल से आप समझ गए होंगे वीडियो का टॉपिक, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा वीडियो के मुद्दे पे आता हूं। तो जो पहला नाम है ट्रांसफ़र र्यूमर्स की लिस्ट में वो है संदेश झिंगन का, जो कि साइन कर सकते हैं ATK Mohun Bagan के साथ। तो गाइस, कुछ सीज़न पीछे आपको ले चलता हूँ, जब ATK Mohun Bagan नहीं था, केवल एटीके था। तो एटीके की मैनेजमेंट काफ़ी सीज़न से हाथ धोकर पीछे थी संदेश झिंगन के कि किसी भी हाल में इन्हें हमारी टीम से खिलवाना है। पर संदेश झिंगन हमेशा लॉयल रहे केरला ब्लास्टर्स एफसी के साथ। पर अब जब संदेश का नाता टूट चुका है केरला ब्लास्टर्स एफसी के साथ, तो ATK Mohun Bagan के पास पूरा पूरा मौका है इन्हें अपनी टीम के साथ साइन करवाने का। प्लस जिस तरह की एम्बिशियस स्टेटमेंट्स संदेश झिंगन ने हाल ही में दी है, उससे मुझे पर्सनली लगता है कि इनके लिए परफेक्ट डेस्टिनेशन होगी A T K Mohun Bagan. Next player जो इस लिस्ट में है उनका नाम है बार्थोलोमियो उगबेचे, जिनके बारे में रूमर्स कहते हैं कि ये मुंबई सिटी एफसी के साथ साइन कर सकते हैं। तो उगबेचे के स्टैट्स के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो last season Kerala Blasters F C के लिए खेलते हुए इन्होंने पंद्रह गोल्स मारे थे। उससे पहले ये नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के लिए खेले थे, जहां पर इन्होंने बारह गोल्स मारे थे। तो अगर आप मुंबई सिटी एफसी के फ़ैन हैं और जो डील है उगबेचे और मुंबई सिटी एफसी के बीच वो अगर पेन डाउन होती है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उगबेचे आपकी टीम के लिए लाएंगे कंसिस्टेंट बेसिस पे गोल स्कोरिंग। आपकी टीम की जो गोल्स स्कोर करने की समस्या है उसे काफ़ी हद तक सॉल्व कर देंगे। प्लस एक बहुत ही ज़्यादा लीथल स्ट्राइकर है उगबेचे, तो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी साइनिंग हो जाएंगे मुंबई सिटी एफसी के लिए बार्थोलोमियो ओगबेचे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि क्या आप चाहेंगे ओगबेचे को देखना मुंबई सिटी एफसी की जर्सी में या नहीं। तो गाइस, नेक्स्ट प्लेयर का नाम है एडम ली फोंड्रे, जो कि एक इंग्लिश स्ट्राइकर है, जो कि सिडनी एफसी के लिए खेल रहे थे लास्ट सीजन ऑस्ट्रेलिया की ए लीग में, जहां पर इन्होंने इक्कीस मैचेस में अठारह गोल्स मारे। फिर ये एएफसी चैंपियंस लीग भी खेले, जहां पे दो मैचेस में इन्होंने एक गोल मारा। तो बहुत ही ज़्यादा प्रोलिफिक स्ट्राइकर है फोंड्रे, और इनके सिग्नेचर के पीछे इस समय आईएसएल के तीन क्लब्स है, जिनमें से सबसे आगे है हैदराबाद एफसी, फिर आता है चेन्नई एफसी और फिर आता है मुंबई सिटी एफसी। तो गाइस, ये तो वक्त ही बताएगा कि किस क्लब के साथ साइन करेंगे एडम ली फोंड्रे, पर ये जिस भी क्लब में जाएंगे उस क्लब के लिए एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण एसेट साबित होंगे। तो गाइस, देखते हैं किस क्लब में जाते हैं एडम ली फोंड्रे।
नेक्स्ट प्लेयर है गाइस अरुण बेसुलजेविच। I hope मैंने इनके नाम की प्रोनाउंसिएशन सही ली हो। तो ये एक U S A based midfielder है जो कि लेफ्ट मिडफील्ड, अटैकिंग मिडफील्ड और डिफेंसिव मिडफील्ड में खेल सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल मिडफील्डर है ये। तो ये लास्ट ईयर ओक्लाहोमा सिटी के लिए खेले जो कि यू एस एल चैम्पियनशिप में खेलती है, जो कि सेकंड टीयर है यू एस फुटबॉल का। तो इनके बारे में गाइस रूमर्स कहते हैं कि ये FC Goa के साथ साइन कर सकते हैं। तो मुझे नहीं पता कि कितना फ़ायदेमंद होगा ये सिग्नेचर FC Goa के लिए। मैं आशा करता हूँ कि अच्छा और फ़ायदेमंद हो ये सिग्नेचर, क्योंकि FC Goa ने नेक्स्ट सीज़न A S L में भी खेलना है, तो अच्छे प्लेयर्स की उन्हें सख्त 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 ज़रूरत है। तो I hope ये बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर निकले और FC Goa की मदद करे काफ़ी ज़्यादा A C L में। नेक्स्ट प्लेयर है गाइस ओसवाल्डो हेनरिकेज, जो कि एक कोलंबियन सेंटर बैक है, जिनके बारे में रूमर्स कहते हैं कि ये केरला ब्लास्टर्स एफ सी के साथ साइन कर सकते हैं। इनका जो गाइस लास्ट क्लब था वो था वास्को ड गामा, जो कि ब्राज़ीलियन टॉप टियर का एक क्लब है। काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड सेंटर बैक है ओसवाल्डो हेनरिके गाइस, और हम आशा करते हैं कि ये केरला ब्लास्टर्स एफ सी की जो डिफेंसिव समस्याएं हैं उन्हें सॉल्व कर दे, क्योंकि अगर हम लास्ट सीज़न देखें तो केरला ब्लास्टर्स की समस्या जो थी वो गोल स्कोरिंग नहीं थी गाइस, वो थी डिफेंस। उनके डिफेंस की वजह से केरला ब्लास्टर्स स्ट्रगल किया पूरे सीज़न। तो हम आशा करते हैं कि ओसवाल्डो हेनरिकेज का अराइवल सॉल्व कर दे केरला ब्लास्टर्स एफ सी का डिफेंसिव प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्लेयर है गाइस फेलिशियो ब्राउन फोर्ब्स, जो कि एक कोस्टारिकन सेंटर फॉरवर्ड है, जिनके बारे में रूमर्स कहते हैं कि ये केरला ब्लास्टर्स एफ सी के साथ साइन कर सकते हैं। इनके लास्ट सीज़न के बारे में आपको बता देता हूँ तो ये रैको एफ सी के लिए खेल रहे थे लास्ट सीज़न, जो कि पोलिश टॉप डिवीजन का एक क्लब है, जहाँ पे इन्होंने सत्ताईस गेम्स में नौ गोल्स मारे, पोलिश कप में दो गेम्स में दो गोल्स मारे। तो गाइस ट्रांसफ़र मार्केट के हिसाब से इनकी जो ट्रांसफ़र की प्रोबेबिलिटी है केरला ब्लास्टर्स में वो बहुत कम है, twenty to twenty five percent के बीच है। मुझे पर्सनली लगता है कि इनका जो ट्रांसफ़र होगा वो तभी हो पाएगा अगर Bartholomew Ogbeche Kerala Blasters F C को छोड़ते हैं। तो गाइस देखते हैं क्या बनता है। वैसे अगर ये साइनिंग हो भी जाए तो ऐसी कोई बुरी साइनिंग नहीं होगी ये, पर ऐसी कोई टॉप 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 साइनिंग भी नहीं है ये। तो देखते हैं क्या बनता है गाइस। नेक्स्ट प्लेयर है गाइस Raphael Messi Bouli, जो लास्ट सीजन खेले थे केरला ब्लास्टर्स एफ सी के लिए, जहां पर इन्होंने सत्रह अपीयरेंसेस में आठ गोल्स मारे थे, प्लस दो असिस्ट्स भी दी थी। तो इनके बारे में गाइस रूमर्स कहते हैं कि ये ओडिशा एफ सी के साथ साइन कर सकते हैं और ट्रांसफ़र मार्केट के हिसाब से प्रोबेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, कम से कम पचहत्तर परसेंट प्रोबेबिलिटी है इनकी ओडिशा एफ सी के लिए साइन करने की। तो गाइस ओडिशा एफ सी की तरफ से कंफर्म नहीं है कि अरिंदाने संतना या फिर मैनुअल ओनू वापस आएंगे टीम में। तो अगर वो वापस नहीं आते और मेसी बोली साइन कर जाते हैं ओडिशा एफसी के साथ, तो ये बिल्कुल भी एक बुरी रिप्लेसमेंट नहीं होगी उनके लिए, प्लस एक अच्छी रिप्लेसमेंट होगी और काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर है, एक्साइटिंग प्लेयर है मेसी बोली, तो मज़ा आएगा इन्हें देखने में ओडिशा एफसी की जर्सी में। नेक्स्ट प्लेयर है गाइस जोएल चायनीजे, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन राइट विंगर है। तो I hope मैंने इनका नाम भी सही से लिया हो। तो लास्ट सीजन ये पर्थ ग्लोरी के लिए खेले थे और अब इनके बारे में र्यूमर्स चल रहे हैं कि ये हैदराबाद एफसी के साथ साइन कर सकते हैं। ए लीग में लास्ट सीजन के नाइनटीन अपीयरेंसेस में चार गोल्स और तीन असिस्ट्स थे। एएफसी चैंपियंस लीग में इनका एक अपीयरेंस था। तो गाइस अच्छे प्लेयर है ये, मैं ये नहीं कहूँगा ये टॉप प्लेयर है, पर इनके प्रेजेंस से डेफिनेटली हैदराबाद एफसी को फ़ायदा होगा। प्लस अगर आपको मेरी प्रेडिक्शन लेनी हो हैदराबाद एफसी के लिए नेक्स्ट सीज़न के लिए, तो मेरे हिसाब से हैदराबाद एफसी टॉप सिक्स के अंदर फिनिश करेगा नेक्स्ट सीज़न। मैं ये नहीं कह रहा हैदराबाद एफसी कोई टाइटल कंटेंडर बन गया है, पर टॉप सिक्स के अंदर डेफिनेटली फिनिश कर सकता है हैदराबाद एफसी नेक्स्ट सीज़न में।